नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, करनाल के अंदर कोर्ट में sweeper की पोस्ट निकली हुई है। आइए इसके बारे में जान लेते हैं क्या कुछ है, कितनी पोस्ट है, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी। डीसी रेट पर यह जॉब है। सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूं, क्लियर कर दूं, बच्चे बाद में कमेंट करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देख लीजिए, ई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पर जैसे ही हम आते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर हमने करनाल सेलेक्ट कर रखा है, आप देख सकते हो। वेबसाइट पर करनाल खोलते हैं तो रिक्वायरमेंट के सेक्शन में सबसे ऊपर ही देख लीजिए, एम्प्लॉयमेंट नोटिस आपको मिल जाएगा। इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो हमने इसको डाउनलोड कर लिया, बिल्कुल छोटी सी फाइल है, एक सौ अड़तालीस के बी की। अभी देख लेते हैं इसको ओपन करके, देख लीजिए, ठीक है। Employment notice, application are invited from the eligible candidate for eleven post of sweeper. ग्यारह पोस्ट हैं दोस्तों इसमें sweeper की करनाल कोर्ट के अंदर, ठीक है। और इनमें से दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो दस पोस्ट हैं sweeper of judicial court complex, judicial court में है, और एक जो पोस्ट है वो है sweeper की जो कोर्ट ऑफ सब डिविजनल, ठीक है, इंद्री, इंद्री में है, और contract basis at DC rate, ठीक है। यहाँ पर बिल्कुल साफ साफ मेंशन कर रखा है, इन्होंने बता रखा है कि दस पोस्ट हैं करनाल जुडिशियल कोर्ट में और एक है, अ, सब डिवीजन कोर्ट इंद्री के अंदर पोस्ट है, ठीक है, और डीसी रेट पर है ये। आगे देख लीजिए क्या कहा गया इसमें, the candidate should have experience of the duties required to be perform and should be able to sign in Hindi, यानी कि उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए अपने काम करने का और उसको सिर्फ क्या है साइन वगैरह करने आने चाहिए, ठीक है, और कोई ज़्यादा क्वालिफिकेशन इसमें नहीं है। हिंदी और गुरुमुखी लैंग्वेज में साइन करने आने चाहिए, इनमें से कोई एक चल सकती है। No person shall be required he she is less than eighteen, यानी कि एज के बारे में बता रखा है वही अठारह साल से छोटा नहीं होना चाहिए और बयालीस साल से बड़ा नहीं होना चाहिए, एक एक दो हज़ार इक्कीस के अनुसार, ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस के अनुसार अठारह साल से छोटा नहीं होना चाहिए और बयालीस साल से बड़ा नहीं होना चाहिए। The upper age limit age relaxation, यानी कि गवर्नमेंट के जो रूल होते हैं वो, अ, रिजर्व कैटेगरी के लिए है, जो रूल होते हैं वो रूल मान्य होंगे। जो एज में रिलैक्स मिलता है वो भी दिया जाएगा अगर कोई रिलैक्स के काबिल है तो, ठीक है। देख लीजिए आगे एप्लीकेशन किस तरह से आपको भरना है form. Application on plain paper given complete biodata, आपको प्लेन पेपर पर आपका बायोडाटा आपको देना है, आपका क्या क्वालिफिकेशन वगैरह कुछ कर रखी है नहीं कर रखी है, क्या कुछ काम है आपके पास एक्सपीरियंस है, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको देनी है, जिसमें आपके father name, date of birth, education, ठीक है, और परमानेंट एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर है, एक्सपीरियंस है, ठीक है। If any duly supported by attested copy of testimonial, आपने जो डॉक्यूमेंट लगाओगे उसकी अटेस्टेड कॉपी करवा लेना, ठीक है, अ, किसी भी अपने अधिकारी से जो अटेस्ट की अथॉरिटी रखता हो। और पासपोर्ट साइज फ़ोटो है, ये भी अटेस्टेड लगेगा, ठीक है।
और एड्रेस इस पर लिखकर अपना कोर्ट का अपना जो एनवेलप है एड्रेस लिखकर उस पर वहाँ पर भेज देंगे आप, ठीक है। किस तारीख से पहले यहाँ पर दे रखे हैं इन्होंने, ऑफिस ऑन और बिफोर बाईस ग्यारह, ठीक है, आज चौदह तारीख है तो बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस शाम के पाँच बजे तक आपको अपना फार्म ये भर के या फिर प्लेन कागज़ पर अपना बायोडाटा भेज देना है, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है, ठीक है। Interview for the aforesaid post will be held on, आपके जो इंटरव्यू है सीधे डायरेक्ट इंटरव्यू होंगे, ठीक है। ये है सत्ताईस और अट्ठाईस, यानी कि सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को सुबह ग्यारह बजे से जुडिशियल कोर्ट कॉम्प्लेक्स करनाल के अंदर आपके सीधे इंटरव्यू लिए जाएंगे, इसमें और कोई कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। इसके लिए इन्होंने स्पेशल बात जहां पर बता रखी है कि कोई भी इंटरव्यू के लिए लेटर नहीं जारी किया जाएगा, आपको सीधा अपने नाम के हिसाब से डेट वाइज आ जाना है, जैसे ए से लेकर एम तक, ठीक है, ए से लेकर एम तक जो नंबर बनते हैं, जिन जिन के नाम आते हैं वो सत्ताईस नवंबर को अपना इंटरव्यू के लिए ग्यारह बजे पहुंच जाएं, और एन से लेकर जेड तक जिनके नाम आते हैं, ठीक है, वो अट्ठाईस तारीख को ग्यारह ग्यारह बजे ए एम को अपना इंटरव्यू के लिए पहुंच जाए, ठीक है, जुडिशियल कोर्ट कॉम्प्लेक्स के अंदर। यहाँ पर और देख लीजिए, applicant are required to bring original testimonial, यानी कि अपने ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है जो भी आप बायोडाटा में बताओगे वो सारे के सारे ओरिजिनल लेकर आपको पहुंच जाने हैं, ठीक है। बायोडाटा में जो बताओगे आप भेजोगे अपना भाई मेरे पास ये ये चीज़ें हैं, तो उसको ओरिजिनल लेकर जाना है अपने इंटरव्यू के टाइम में, ठीक है। बाकी और इसमें कोई ख़ास ऐसी चीज़ नहीं आगे, ठीक है। यहाँ पर बस इन्होंने यही बता रखा है भाई अलग से लेटर जारी नहीं किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, और कोई टी ए डी ए यानी कि आने जाने का कोई किराया भत्ता वगैरह नहीं दिया जाएगा। तो ये लेटर जारी किया गया है, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो अपना अप्लाई करें। टाइम अभी काफ़ी है, बचा हुआ है, आज चौदह तारीख है तो बाईस तारीख तक आपको देने हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आप भी चाहते हैं परमानेंट जॉब है या फिर dc rate job है, सभी प्रकार की खबरें, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.